Afternoon to all our viewers on the Career Shaper. I am Subhash Poddar. This set contains twenty-five objectives of miscellaneous type and related to mostly on labor and health issues. Now let's come to solve this set. Question number one देखें, किसने भारतीय श्रम सम्मेलन I L C को भारत का श्रम संसद के रूप में उद्धृत किया? ऑप्शन देखें, चंद्रशेखर, पी वी नरसिम्हा राव, मनमोहन सिंह, नरेंद्र मोदी। तो ये नरेंद्र मोदी थे। I L C Indian labour conference हुआ, I L C भारतीय श्रम सम्मेलन, इसको लेबर पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के रूप में कोट किया, ये नरेंद्र मोदी थे। I L C श्रम और रोजगार मंत्रालय में सर्वोच्च स्तर का ट्राइपार्टाइट यानी त्रिपक्षीय कंसल्टेटिव कमेटी है जो देश के वर्किंग क्लास से संबंधित मुद्दों पर सरकार को सलाह देती है। पी एम मोदी ने ऐसा फोर्टी सिक्स्थ I L C बीस जुलाई दो हज़ार पंद्रह के अवसर पर कहा था। तो आंसर इसका डी हो जाएगा, नरेंद्र मोदी। अच्छा प्रश्न है ये। दो नंबर देखें, छियालीसवें भारतीय श्रम सम्मेलन में निम्नलिखित में किसकी शुरुआत की गई थी? ये देखिए, पोर्टल का नाम दिया हुआ national career service portal, national employment service portal, E S I C one zero, E S I C के सुधार पहल, E S I C two zero, E S I C के सुधार पहल। तो देखिए इसमें आंसर ई चला जाएगा क्योंकि ए और डी सही है। नेशनल कैरियर सर्विस पोर्टल यानी एन सी एस पोर्टल की शुरुआत की गई थी और E S I C two zero एक रिफॉर्म इनिशिएटिव था ई एस I C के लिए, वो शुरू किया गया था। तो आंसर इसका ई जाएगा और इसमें ए और डी सही है, ए और डी, आंसर इसका ई हो गया, इसका आंसर ई चला गया। तीन नंबर देखें, श्रम सुविधा पोर्टल की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन देखें, अक्टूबर दो हज़ार चौदह, अप्रैल दो हज़ार पंद्रह, जुलाई दो हज़ार पंद्रह, अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह। तो आपको याद होगा श्रम सुविधा पोर्टल के बारे में, ये थोड़ा बैक जाके क्वेश्चन सेट किया गया है क्योंकि बैक से भी क्वेश्चन पूछता रहता है।
तो देखें इसका आंसर ए हो जाएगा, अक्टूबर दो हज़ार चौदह। थोड़ा इस पोर्टल के बारे में जान लीजिए। यह पोर्टल श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अधीन चार बड़े संगठनों को एक प्लेटफॉर्म पर लाता है। ये संगठन कौन कौन से हैं? पहला है Office of Chief Labour Commissioner Central, दूसरा है Directorate General of Mines Safety, तीसरा है ई पी एफ ओ, चौथा है E S I C. E P F O क्या हुआ? Employees Provident Fund Organisation. E S I C क्या हुआ? Employees State Insurance Corporation. ये पोर्टल लेबर रिफॉर्म्स के अंतर्गत लाया गया है, श्रम सुविधा पोर्टल। तो आंसर इसका ए हो जाएगा, अक्टूबर दो हज़ार चौदह। और यह पोर्टल ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी यानी पारदर्शिता और जवाबदेहिता को सुनिश्चित करता है ताकि श्रम कानूनों का बेहतर प्रवर्तन हो सके, इन्फोर्समेंट हो सके। और एग्जाम्पल के लिए ट्रांसपेरेंट लेबर इंस्पेक्टर स्कीम निरीक्षकों के स्वविवेक की शक्तियों को कम किया है, इससे नियोक्ताओं यानी एम्प्लॉयर्स की परेशानियां कम हुई हैं। और दूसरी खासियत इस पोर्टल का है यूनिक लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये ये जो यूनिट्स है इसको अलॉट किया गया था। तो इस तरह से इसका बैकग्राउंड भी आप समझ गए। थ्री का आंसर ए हुआ। चार नंबर देखें, निम्नलिखित में कौन दिशा का पूर्ण रूप है? ये भी अच्छा प्रश्न है। ऑप्शन देखें, Division of Internal Security Act, Division of International Security Act, Disarmament and International Security Affairs, Disinvestment and Internal Security Act. तो इसका आंसर सी हो जाएगा। दिशा का यही फुल फॉर्म है, Disarmament and International Security Affairs. Disarmament बोलते हैं निशस्त्रीकरण को, तो इसका आंसर सी हो गया फोर का। पांच नंबर देखें, निम्नलिखित में से कौन एम एस सुब्बुलक्ष्मी के सुप्रसिद्ध गायन है? ऑप्शन देखें, भज गोविंदम, विष्णु सहस्त्रनाम, वेंकटेश सुप्रभातम, वंदे मातरम। तो देखें ये ए बी सी सही है, ये इन्हीं का वेल नोन गायन है सुब्बुलक्ष्मी का, जो भारत रत्न बनी थी। और ये जो वंदे मातरम है ये पंडित ओंकार नाथ ठाकुर का है।
जिसे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की सुबह साढ़े छः बजे ऑल इंडिया रेडियो के सभी केंद्रों पर पूरे देश में प्रसारित किया गया था। और इस काम के लिए सरदार पटेल खुद उसको इनवाइट किए थे कि आप आए और इस पर अपना प्रसारण दें। तो इस तरह से इसका आंसर ए बी सी सही है, आंसर ई चला जाएगा, ये सही है, सब इन्हीं का गायन है, सुब्बू लक्ष्मी का। आंसर हो गया इसका ई। छः नंबर देखें, निम्नलिखित में से किस कलाकार ने असहिष्णुता के नाम पर अपना अवार्ड वापस कर दिया था? ये देखें, वासिफुद्दीन डागर, रोनू मजूमदार, राधा राजा रेड्डी, सोनल मान सिंह। तो अगर अवार्ड वापसी का जो दौर चला हुआ था तो उस उस समय को याद कर रहे होंगे तो आप पकड़ पाएंगे कि ये कोई नहीं थे इनमें से। ये अवार्ड वापसी अभियान से नहीं जुड़े थे बल्कि उसके विरोध से जुड़े हुए थे। ये वासिफुद्दीन डागर ध्रुपद गायक थे और रोनू मजूमदार बांसुरी गायक वादक, और ये सब पद्म पुरस्कार से सम्मानित ये हैं भारत के कलाकार लोग। तो देखिए इसमें क्वेश्चंस के क्वेश्चन के हिसाब से कोई सही नहीं हुआ, तो आंसर इसका भी ई चला जाएगा, ऑल इनकरेक्ट हुआ। अब देखिए थोड़ा सा बैकग्राउंड हम दे देते हैं अवार्ड वापसी का जो अभियान चला हुआ था। नवंबर सात दो हज़ार पाँच को भारत के अनेक कलाकार अवार्ड वापसी समूह के घातक असहिष्णुता अभियान के खिलाफ अपनी बात कहने पहली बार दिल्ली के राजपथ पर उतरे। देश के प्रसिद्ध कलाकारों के साथ साथ अपार जनसमूह, साहित्यकार, विद्वान भी शामिल थे, जैसे सरोजा वैद्यनाथन, विश्व मोहन भट्ट, भजन सोपोरी, नलिनी कमलिनी, मालिनी अवस्थी इत्यादि उपस्थित हुए। ये सभी पद्म पुरस्कार से सम्मानित हैं। और उसी दिन क्या हुआ, यानी सात नवंबर दो हज़ार पंद्रह को ही बिरजू महाराज, हरिप्रसाद, राजन साजन मिश्र, गीता महालिक आदि ने राष्ट्रपति को एक ज्ञापन सौंपा था, जिसमें कहा था कि एक सुनियोजित चाल के तहत भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के प्रयास चलाए जा रहे हैं और इस अभियान से हम कलाकार आहत हैं। किसी भी साधक को प्राप्त सम्मान भारत के गौरव का प्रतीक है, उसको लौटाना अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत की साख को घटाने के बराबर है। तो ये लोग एक तरह से पैट्रियट थे सही मायने में। तो खैर क्वेश्चन के हिसाब से ये कोई भी ऑप्शन सही नहीं है और आंसर ई गया। सात नंबर देखें, centre national centre of ageing कहाँ स्थापित किया गया है? ऑप्शन देखें, एम्स नई दिल्ली, AIIMS Patna, M M C Chennai, M M C हुआ मद्रास मेडिकल कॉलेज और ये I G I M S Patna. तो इसमें आंसर आपका हो जाएगा एम्स नई दिल्ली और एम एम सी चेन्नई, यही दो जगहों पर एन सी ए स्थापित किया गया है। तो आंसर इसका पहले दे दे, ए और सी सही है। और इसका प्रस्ताव इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान के दौरान कंसीडर नहीं किया जा सका था। आंसर इसका हो गया ई, ए और सी इसमें सही है। आठ नंबर देखें, national programme for the health care of elderly की शुरुआत किस योजना अवधि के दौरान की गई थी? तो ये देखिए, ये इलेवेंथ प्लान था, फाइव ईयर प्लान, उसी के दौरान national programme for the health care of elderly की शुरुआत की गई थी। तो आंसर इसका सी हो जाएगा। ग्यारहवें ये देखिए, N P H C E स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। किस बेसिस पर शुरू किया गया था? National policy on older persons recommendations और maintenance and welfare of parents and senior citizens act दो हज़ार सात के अंतर्गत जो स्टेट का ऑब्लिगेशन था उसके आधार पर इसकी शुरुआत की गई थी। तो नौ नंबर देखें, national programme for control of blindness launch करने वाला प्रथम देश है। N P C B launch करने वाला प्रथम देश कौन सा है? भारत, चीन, रूस, अमेरिका। तो अपना ही देश है भारत। ये उन्नीस सौ छिहत्तर में ऐसा हुआ था, N P C B launch हुआ था, तो ये विश्व में पहला देश बना था। और hundred percent C S S यानी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के रूप में था। इसका गोल क्या था? ब्लाइंडनेस को एक पॉइंट चार नौ परसेंट से घटाकर दो हज़ार बीस तक ज़ीरो पॉइंट तीन परसेंट करना। और ये ब्लाइंडनेस खास करके कैटारेक्ट और ट्रेकोमा के रूप में इस तरह का डाटा था। तो इसका आंसर ए हो गया, भारत।
दस नंबर देखें, फ्लोरेंस नाइटिंगेल नेशनल अवार्ड्स किसे दिया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए ऑप्शन गायिकाओं को, नर्सों को, साहित्यकारों को, चित्रकारों को। तो दस का बी हो जाएगा, नर्सों को दिया जाता है फ्लोरेंस नाइटिंगेल नेशनल अवार्ड। जनता के लिए कार्य करने वाली नर्सों को, जैसे कि ए एन एम है, जी एन एम है, ये सबको। ग्यारह नंबर देखें, किलकारी और मोबाइल अकादमी सेवाएं किसके प्रति जागरूक करते हैं? ये भी शानदार प्रश्न है। जो भी प्रश्न है इसमें सब अच्छा सब है, आप इसको देखें और बात करें बढ़िया से। देखें, एंटीनेटल केयर, संस्थागत प्रसव, पोस्टनेटल केयर, टीकाकरण यानी इम्यूनाइजेशन। तो ये किलकारी और मोबाइल अकादमी सेवाएं इस चारों के प्रति अवेयर करता है। तो आंसर इसका ई चला जाएगा, चारों सही है, ये सब सही है। गर्भवती महिलाओं, बच्चों के माता पिता और फील्ड वर्कर्स के बीच इन सभी की महत्ता के बारे में प्रॉपर अवेयरनेस क्रिएट करने हेतु है ये ये दोनों सेवाएं, किलकारी और मोबाइल अकादमी। तो आंसर इसका ई हो गया। सब अच्छा प्रश्न है ये सब। बारह नंबर देखें, किलकारी क्या है? शिशुओं का समूह मनोरंजन, एक आई we are यानी interactive voice response based mobile सेवा, गर्भावस्था और बाल स्वास्थ्य के बारे में समय संवेदनशील श्रव्य संदेश यानी time sensitive audio message. D देखें, चार माह के गर्भावस्था से लेकर एक वर्ष तक का बच्चा इस सेवा के दायरे में है, जहां अधिकांश मातृ शिशु मौतें होती हैं। तो देखिए किलकारी से related B C D option जो है ये फैक्ट है, आप इसको याद कर लें। ये गलत है तो इसका आंसर ई हो जाएगा, बी सी डी सही है, बी सी डी आंसर इसका ई हो गया। तेरह नंबर देखें, मोबाइल अकादमी क्या है? ऑप्शन देखें, अंतर्वैयक्तिक यानी इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल पर एक श्रव्य प्रशिक्षण पाठ्यक्रम यानी ऑडियो ट्रेनिंग कोर्स है ये इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल पर।
बी देखें, आशा अपने मोबाइल फ़ोन से इस पर पहुंच बना सकती है। सी देखें, गर्भवती महिलाएं अपने मोबाइल फ़ोन से इस पर पहुंच बना सकती है। डी देखें, यह आशाओं को टिप्स देता है कि कैसे परिवारों को priority R M N C H व्यवहारों को अंगीकार करने के लिए समझाया जाए। तो देखिए इसमें सी नंबर जो ऑप्शन है वो गलत है, ए बी डी सही है। मोबाइल अकादमी एक तरह का कोर्स है आशा सब के लिए, तो ए बी डी इसमें सही है। ये सब फैक्ट हुआ इसका ए बी डी, और फिर आंसर इसका ई चला गया। चौदह नंबर देखें, mother and child tracking system M C T S किस सेवा या सेवाओं के लिए सूचना का एकल स्रोत है, सिंगल सोर्स है इंफॉर्मेशन का। देखिए option Kilkari, Umang, mobile academy, mobile school. तो M C T S single source है इंफॉर्मेशन के लिए, किलकारी और मोबाइल अकादमी के लिए। तो आंसर इसका ई चला जाएगा, ए और सी सही है, किलकारी, मोबाइल अकादमी, आंसर इसका ई हुआ। पंद्रह नंबर देखें, राष्ट्रव्यापी anti T B drug resistant survey विश्व का सबसे बड़ा सर्वे था। यह सर्वे कितने टी बी ड्रग्स के लिए था? अच्छा प्रश्न है ये। ये देखिए इसका आंसर बी हो जाएगा। ऐसे तेरह टी बी ड्रग्स के लिए सर्वे किया गया था जो रेसिस्ट कर चुके थे टी बी रोगियों के शरीर में, तो उसी के लिए सर्वे था। और ये विश्व का स, आ, सबसे बड़ा सर्वे था क्योंकि इसका सैंपल साइज बावन सौ चौदह पेशेंट्स का था, इसलिए सबसे बड़ा सर्वे माना गया। तो इसका आंसर बी हो गया तेरह। सोलह देखें, कॉम्प्रिहेंसिव प्राइमरी हेल्थ केयर लाने हेतु एक रिपोर्ट देने के लिए एक टास्क फोर्स गठित किया गया था। कब किया गया था? देखिए ये दिसंबर दो हज़ार चौदह की बात है। Ministry of Health and Family Welfare द्वारा सी पी एस सी यानी comprehensive primary health care task force गठित किया गया था। प्राइमरी हेल्थ केयर को कॉम्प्रिहेंसिव एवं यूनिवर्सल बनाने हेतु नौ कार्य क्षेत्र यानी एरियाज फॉर एक्शन प्रस्तावित किए गए थे इसमें। तो सोलह का आंसर ए हो जाएगा।
थोड़ा सा बैक जाके भी प्रश्न डाला जाता है, आप इसको अच्छा से देख लेंगे तो सही रहेगा। सत्रह देखें, India new born action plan कब लॉन्च किया गया? तो देखिए सितंबर दो हज़ार चौदह की बात है जब ये India new born action plan launch किया गया था। तो इस अवधि तक सालाना सात पॉइंट चार सात लाख नियोनेटल डेथ्स एस्टिमेट किया गया था। इसे घटाकर दो हज़ार तीस तक सालाना दो दशमलव दो आठ लाख के नीचे लाने की उम्मीद की गई थी। तो इसका आंसर हो गया सत्रह का बी, सितंबर दो हज़ार चौदह। अठारह नंबर देखें, इसी से संबंधित है। India new born action plan दो हज़ार चौदह लक्षित था, किस पर लक्षित था? ये देखिए इसमें ऑप्शन जो है दो हज़ार तीस वाला सही होगा, दो हज़ार पच्चीस वाला गलत होगा। बस थोड़ा सा आप अगर फैक्ट पढ़ते हैं किसी भी सोर्स से तो आप कहीं न कहीं तुरंत पकड़ लेंगे कि ऑप्शन में किधर गलती है। ये देखिए दो हज़ार तीस तक single digit neonatal mortality rate और दो हज़ार तीस तक single digit still birth rate. Neonatal हुआ जो नवजात है और स्टिल बर्थ हुआ जो मरा हुआ जन्म लेता है, उसको स्टिल बर्थ बोलते हैं। तो इसका आंसर बी डी सही है, आंसर इसका भी चला जाएगा ई, बी और डी सही है, आंसर इसका ई हुआ। उन्नीस नंबर देखें, मिशन इंद्रधनुष कब लॉन्च किया गया था? मिशन इंद्रधनुष के बारे में जान रहे होंगे, इसका डेट याद है? देखिए उन्नीस का बी हो जाएगा, दिसंबर दो हज़ार चौदह में लॉन्च किया गया था मिशन इंद्रधनुष। उन्नीस का बी हो गया दिसंबर दो हज़ार चौदह। देखिए बीस नंबर इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है, मिशन इंद्रधनुष संबंधित है, किससे संबंधित है? कृषि, जैव ईंधन, बच्चों के टीकाकरण, द्वितीय हरित क्रांति से। तो ये हो जाएगा आंसर इसका सी, बच्चों के टीकाकरण से।
तो देखिए इसका लक्ष्य क्या था मिशन इंद्रधनुष का, दो हज़ार बीस तक नब्बे लाख और टीकाकृत या आंशिक टीकाकृत बच्चों तक पहुंच बनाना। और इसमें फेज बनाया गया था। फर्स्ट फेज में दो सौ एक जिलों में तथा सेकंड फेज में दो सौ संतानवे जिलों में इसे इम्प्लीमेंट किया गया। और फेज वन में लगभग बीस लाख बच्चे पूर्ण टीकाकृत हुए। तो ये भी प्रश्न ठीक है। देखें इक्कीस नंबर, कायाकल्प की शुरुआत की गई थी। कायाकल्प क्या है? देखिए ऑप्शन देखें, जन स्वास्थ्य सुविधाओं के पुरस्कार के लिए एक पहल के रूप में। अब देखिए इसमें सारे ऑप्शंस सेम है सेट किए हुए, सिर्फ आपको पकड़ना है कुछ टर्म, जैसे जन स्वास्थ्य सुविधा, जन कल्याण सुविधा, जन सुरक्षा सुविधा, कृषि और कृषक सुविधा, यही डिफरेंस है। तो ये इसका आंसर ए हो जाएगा, जन स्वास्थ्य सुविधाओं के पुरस्कार के लिए एक पहल के रूप में कायाकल्प की शुरुआत की गई थी। बस यही सब पकड़ना है। और इसके लिए जो गाइडलाइंस दिया गया था, जारी किया गया था, वो टाइम पीरियड था कब? मई पंद्रह दो हज़ार पंद्रह। बाईस नंबर देखें, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का चौथा दौर यानी N F H S four launch किया गया। कब लॉन्च किया गया इसे? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा मिड टू थाउजेंड फोर्टीन, यानी बी हो जाएगा। दो हज़ार चौदह के मध्य में इसको लॉन्च किया गया था। तेईस नंबर देखें, वयस्कों के लिए कौन से टीके स्वीकृत किए गए हैं? देखिए ऑप्शन, रोटा वायरस, असक्रिय पोलियो टीका यानी inactivated polio virus vaccine, measles rubella टीका, जापानीज इंसेफ्लाइटिस टीका। तो ये चारों ऑप्शन सही है, इन सभी को अप्रूव किया गया था एडल्ट्स को एक्सटेंड करने के लिए, उसको यानी एडल्ट्स के लिए। तो इसमें all are correct, answer E चला गया।
देखिए यह वैक्सीन प्रिवेंटेबल मॉर्बिडिटी, डिसेबिलिटी और मोर्टेलिटी को महत्वपूर्ण रूप से कम करेगा, ऐसा मान के ये चारों टीके एक्सटेंड किए गए एडल्ट्स को। तो चौबीस देखें, मातृ मृत्यु दर यानी मैटरनिटी मॉर्टेलिटी रेट क्या है। देखिए थोड़ा फैक्ट पर आधारित प्रश्न, कंसेप्ट पर आधारित प्रश्न है कि कैसे इसका आकलन किया जाता है। तो देखिए ये डी होगा इसका सही आंसर। प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर, लाइव बर्थ पर माताओं की मौतों की संख्या, जो मैटरनल डेथ होता है पर वन लाख लाइव बर्थ पर उसकी संख्या ही ये रेट बताता है, मातृ मृत्यु दर बताता है। आंसर इसका डी हो गया। पच्चीस नंबर देखें, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा भारत पोलियो मुक्त के रूप में प्रमाणित हुआ। कब इसको सर्टिफाई किया डब्ल्यू एच ओ भारत को कि ये पोलियो फ्री हो गया है? तो देखिए ये मार्च दो हज़ार चौदह था, वही उसी डेट में भारत पोलियो मुक्त हुआ है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, मार्च दो हज़ार चौदह। और जनवरी दो हज़ार जनवरी तेरह दो हज़ार ग्यारह से कोई भी वाइल्ड पोलियो केस नहीं होने के कारण भारत को पोलियो मुक्त किया गया था। तो this set thus concluded well with appropriate explanation. I hope you will perceived well. Keep watching videos on Career Shaper. Till then, goodbye. Thanks.